हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो देखिए, अब हम लोकतांत्रिक अधिकार के पार्ट टू के बारे में बात करेंगे। अभी हमने कंपैरेटिवली देखा था जो है कहाँ कहाँ पे किन किन के अधिकारों का हनन हो रहा था और लोकतांत्रिक अधिकार जो है ज़रूरी क्यों है। तो अब हम बात करेंगे हमारे देश के लोकतांत्रिक अधिकार यानी कि मूल अधिकार के बारे में। तो आज से हम पढ़ने जा रहे हैं जो कि छवों मूल अधिकार हैं उनके बारे में हम आज डिटेल स्टडी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। वीडियोस को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए अभी तुरंत, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, भारत के संविधान का जो है अधिकार, तो देखिए विश्व में अधिकांश दूसरे लोकतंत्रों की तरह भारत में भी जो है ये अधिकार संविधान में दर्ज हैं। तो हमारे जीवन के लिए बुनियादी रूप से ज़रूरी अधिकार हैं, इन्हें विशेष दर्जा प्रदान है, ठीक है। इन्हें कहा जाता है मौलिक अधिकार। ये जो है एग्ज़ाम में पूछा भी जाता है कि जो है हमारे संविधान का मौलिक अधिकार हमारे संविधान के किस भाग में है, तो ये है ध्यान रखेंगे भाग तीन में, ठीक है। भाग तीन में जो है मूल अधिकार का प्रोविज़न है। आगे देखते हैं, देखिए अध्याय तीन में हमने अपने अधिक जो है संविधान की प्रस्तावना पढ़ी और अब जो है सभी नागरिकों के समानता, स्वतंत्रता, न्याय दिलाने की बात कहता है और मौलिक अधिकार जो है इन वायदों को व्यवहारिक रूप देते हैं, यानी कि ये अधिकार भारत के संविधान के एक महत्वपूर्ण बुनियादी विशेषता है। देखिए, आप जानते हैं कि हमारे संविधान में छह मौलिक अधिकार प्रदान है, है ना। तो क्या आप इन्हें बता सकते हैं? जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है कि ये छह अधिकार कौन से हैं, तो आप बिना कॉपी किए कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें कि ये छह मूल अधिकार क्या-क्या हैं और कौन से से कौन से आर्टिकल तक हैं। और आज हम बात करेंगे समानता के अधिकार के बारे में, जो कि आर्टिकल चौदह से लेके सोलह तक इसका प्रोविज़न है। अब इसमें देखिए हमारा संविधान क्या कहता है। इसमें जो है हमारा संविधान कहता है कि सरकार भारत में किसी भी व्यक्ति को कानून के सामने समानता या कानून से संरक्षण के मामले में समानता के अधिकार से वंचित नहीं कर सकती। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को जो है इक्वलिटी बिफोर लॉ या फिर इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी कि विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण प्राप्त है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि किसी व्यक्ति का जो दर्जा या पद चाहे जो हो, सब पर कानून जो है वो समान रूप से लागू होगा। ये नहीं कि हम गरीब हैं तो हमारे ऊपर जो है कानून लागू होते हैं, अमीरों के ऊपर कानून लागू नहीं होते। सभी व्यक्ति को इसमें समान रूप से अधिकार प्रदान है और इसे कहते हैं कानून का राज। देखिए, कानून का राज जो है वो किसी भी लोकतंत्र की बुनियादी है, है ना। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका ये अर्थ ये हुआ कि कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, किसी राजनेता, सरकारी अधिकारी या फिर सामान्य नागरिक में कोई अंतर नहीं किया जा सकता। मैं आपको ये बता दूं कि जो चौदह से लेके अठारह तक जो समानता का अधिकार है, नोट डाउन करते जाइएगा, मैं बताती जाऊंगी आपको कि आर्टिकल चौदह में आर्टिकल चौदह में जो है विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण का प्रावधान है। बात आती है आर्टिकल पंद्रह की। आर्टिकल पंद्रह में क्या है? किसी भी धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन यानी कि विभेद नहीं किया जाएगा। अब बात आती है आर्टिकल सोलह की। सोलह क्या है? ये है लोक नियोजन यानी कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट, जो कि रोजगार के विषय में अवसर की समानता। अब है आर्टिकल सत्रह। सत्रह में जो है बहुत अच्छी बात है, अस्पृश्यता का अंत यानी कि एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। अब आर्टिकल अठारह में क्या है? आर्टिकल अठारह में ये है अबोलिशन ऑफ टाइटल्स यानी कि उपाधियों का अंत। ठीक है, ध्यान रखेंगे क्या है उपाधियों का अंत। अब एक बार फिर से रिमाइंड कर लेते हैं, आर्टिकल चौदह में है विधि के समक्ष समानता और विधि के समान संरक्षण। आर्टिकल पंद्रह में है किसी भी धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। सोलह में क्या है? लोक नियोजन यानी कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के विषय में अवसर की समानता। सत्रह में क्या है? अस्पृश्यता का अंत, एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। और अठारह में है उपाधियों का अंत। आगे बढ़ते हैं। देखिए, जो प्रधानमंत्री हो या फिर दूर दराज के गांव का कोई खेतीहर मजदूर हो, सब पर एक ही कानून लागू होता है। कोई भी व्यक्ति वैधानिक रूप से अपने पद और जन्म के आधार पर विशेषाधिकार, खास व्यवहार का दावा नहीं कर सकता। जैसे मान लीजिए कि कुछ साल पहले देश के एक पूर्व प्रधानमंत्री पर भी धोखाधड़ी का मुकदमा चला था, तो सारे मामले पर गौर करने के बाद अदालत ने उनको निर्दोष घोषित किया था। लेकिन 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 जब तक मामला चला उन्हें किसी अन्य आम नागरिक की तरह ही अदालत में जाना पड़ा, अपने पक्ष में सबूत देने पड़े और कागजात भी दाखिल करने पड़े, जो कि एक सामान्य नागरिक भी करता है। देखिए, इस बुनियादी स्थिति को संविधान ने समानता के अधिकार के कुछ निहितार्थों को स्पष्ट करके और जो है साफ किया कि सरकार जो है किसी से उसके धर्म, जाति, मैंने बताया ना आर्टिकल पंद्रह में क्या है, यही पंद्रह ही है ये, है ना, तो ध्यान रखेंगे ये पंद्रह आर्टिकल है। तो ये जो है देखिए, सरकार किसी से भी उसके धर्म, जाति, समुदाय, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकती। या फिर जैसे देखिए, दुकान हो, होटल हो, सिनेमा घर हो, जैसे सार्वजनिक स्थल में किसी के प्रवेश को रोका नहीं जा सकता। यानी कि हमारा जो अधिकार है वो कास्टिज्म को, सेक्सिज्म को या फिर बर्थिज्म को ये बढ़ावा नहीं देता है ना।
और इसी प्रकार जो है सार्वजनिक कुएँ हो गए, तालाब हो गए, स्नानाघाट हो गए, सड़क, खेल, मंदिर, सार्वजनिक भवन का इस्तेमाल जो है किसी को वंचित वहाँ से नहीं किया जा सकता। तो ये चीज़ें जो है ऊपर से तो बहुत सरल लगती हैं, पर जाति व्यवस्था वाले हमारे समाज में कुछ समुदाय के लोगों को सार्वजनिक सुविधाओं का इस्तेमाल करने से रोका जाता है। आपको सभी, आप सभी को पता होगा कि जो है ऋग्वैदिक काल से ही दलितों के साथ जो है बहुत भेदभाव की नीति अपनाई जा रही थी। उन्हें मंदिरों जो है सार्वजनिक कुओं, तालाबों में यहाँ पर जाने से रोका जाता था। तो चीज़ें इसीलिए बनाई जाती हैं ताकि भेदभाव की नीति को ख़त्म किया जा सके। अब देखिए सरकारी नौकरियों में भी यही सिद्धांत लागू होता है। सरकार में किसी पद की नियुक्ति या फिर रोजगार के मामले में सभी नागरिकों के लिए समान अधिकार प्राप्त है। जैसे कि मैंने बताया कि आर्टिकल 16 में क्या है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की अवसर की समानता। अब देखिए आगे का जो पैरा है यही है, सरकारी नौकरियों में भी यही सिद्धांत लागू होता है। ये आर्टिकल 16 जो है यही चीज़ बताता है। क्या बताता है? लोक नियोजन में अवसर की समानता, यानी कि सरकार में किसी पद पर नियुक्ति या रोजगार के मामले में सभी नागरिकों को समान अधिकार प्राप्त है। तो देखिए ये सभी जो आधार हैं, उपयुक्त आधारों पे किसी भी नागरिक को रोजगार में अयोग्य नहीं करार दिया जा सकता। अगर वो उस पद के लिए एलिजिबिलिटी रखता है तो उसे भी समान रूप से जो है उस भर्ती में शामिल किया जाएगा, उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। अब देखिए पिछले अध्याय में ये आपने पढ़ा होगा कि भारत सरकार ने नौकरियों में अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ी जातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की थी। हमने देखा था मंडल आयोग के बारे में हमने पढ़ा भी था पिछले चैप्टर में। तो अनेक सरकारें जो हैं विभिन्न योजनाओं के तहत कुछ नौकरियों में स्त्री हो गए, गरीब हो गए, शारीरिक रूप से विकलांग हो गए, इन लोगों को प्राथमिकता देती है। तो आप ये सोच सकते हैं कि आरक्षण तो इस तरह की व्यवस्था की समानता के अधिकार खिलाफ है, पर असल में ऐसा नहीं है। देखिए मतलब क्या है, समानता का मतलब क्या है, आप एक्चुअल मतलब समझने की कोशिश करिए। देखिए समानता जो है हर किसी से उसकी ज़रूरत का ख्याल रखते हुए समान व्यवहार करना है ना। अब आप ये जान लीजिए कि इस जैसे आप ऋग्वैदिक काल से मैं आपको बता रही हूँ कि जो दलित होते थे, स्त्रियाँ होती थी और शारीरिक रूप से विकलांग, वो सामान्य लोगों की तरह तो थे नहीं या फिर है नहीं, तो उनको कुछ चीज़ जो है वो आ, कुछ चीज़ों को आरक्षण देके उन्हें जो है समान व्यक्तियों के बराबर में लाया जाता है। तो समानता का मतलब ये है। तो कई बार जो है कई बार जो है अवसर की समानता सुनिश्चित करने भर के लिए ही कुछ लोगों को विशेष अवसर जरूरी देना होता है। तो आरक्षण जो है यही करता है। देखिए इसी बात को साफ करने के लिए संविधान जो है स्पष्ट रूप से कहता है।
कि जो है किस तरीके का आरक्षण समानता के अधिकार का उल्लंघन नहीं है। अब आइए देखिए, छुआछूत के अनेक रूप देख लेते हैं, ठीक है। तो ये देखिए 1999 की बात है। ये जो पत्रकार पी साईनाथ ने दलितों या अनुसूचित जाति के लोगों के खिलाफ अभी तक बरकरार छुआछूत के व्यवहार पर अंग्रेजी अखबार हिंदू में एक लेखमाला लिखी। वे देश के अनेक स्थानों पर गए और पाया कि अनेक स्थानों पर, देख पा रहे होंगे आप, चाय की दुकानों पर दो तरीके के कप रखे जाते हैं, एक दलितों के लिए और दूसरा जो है बाकी लोगों के लिए। देखिए कितनी मतलब आज भी हमारा समाज कितना पिछड़ा हुआ है कि लोग जो है इतनी हीन भावना से ग्रसित हैं। दूसरी बात देखिए, हजाम दलितों के बाल नहीं काटते और दाढ़ी नहीं बनाते, ये कैसी बात हुई भैया? क्या वे इंसान नहीं होते? जो खाना हम खाते हैं वही खाना वो भी खाते हैं, है ना? घरों में वो भी रहते हैं, हम भी रहते हैं, तो फिर ये भेदभाव की नीति क्यों? तीसरी चीज़ देखिए, दलित छात्रों को कक्षा में अलग बैठना होता है और अलग रखे जो है घड़े से पानी पीना होता है। तीसरी चौथी चीज़ कि दलित दूल्हा जो है बारात में घोड़ी पर नहीं चढ़ने दिया जाता। अगली बात है, दलितों को सार्वजनिक हैंडपंप से पानी नहीं लेने दिया जाता और उनके पानी भर लेने के बाद हैंडपंप को धो लिया जाता है। तो ये सब काम जो है छुआछूत के परिभाषा के दायरे में आते हैं। तो देखिए आप भी अपने इलाकों के बारे में बताइए और अगर छुआछूत कहीं भी होता है तो आप लोगों को अवेयर करिए और ये छुआछूत की भावना को जो है मिटाने में सभी सभी लोगों का प्रयास कीजिए, सभी लोग, है ना। हाँ, जब जब हम अपने यहाँ से शुरू करेंगे तभी तो हम दे, देसी स्तर पे जो है ये काम होगा, है ना। आगे बढ़ते हैं। देखिए किसी तरीके का भेदभाव न होने का सिद्धांत जो है वो सामाजिक जीवन पर इसी तरीके से लागू होता है। देखिए संविधान जो है सामाजिक भेदभाव के एक बहुत ही प्रबल रूप जो है वो छुआछूत का जिक्र करता है। किसका जिक्र करता है? छुआछूत का जिक्र करता है और सरकार को निर्देश देता है कि वह इसे समाप्त करे। तो किसी भी तरीके से जो है छुआछूत को कानूनी रूप से गलत करार दिया गया है। लेकिन क्या आप देख पाते होंगे, हम मैं तो ये समझ लीजिए कि जब मैं अपने गांव जाती हूँ तो मैं खुद अपने गांव में देखती हूँ कि दलितों के साथ कैसा व्यवहार हो रहा है। जो भी जो है एस सी एस टी जो होते हैं उनके साथ हमारे खुद के घर के लोग जो है ऐसा व्यवहार करते हैं। तो हमें जो है स्टार्टिंग करनी चाहिए अपने घर से ही, है ना। आप सब अपने घर से ही स्टार्ट करोगे अगर छुआछूत को मिटाने की, तो ये जो है देसी स्तर पे बहुत कारगर होगा। तो लोगों को शरीर को छूने से बच जो है, आप ये समझ लीजिए कि छुआछूत का मतलब कुछ खास जातियों के लोगों से के शरीर को छूने भर से बचना नहीं होता है, वो उन सारी सामाजिक मान्यताओं और आचरणों को भी गलत करार देता है जिसमें किसी खास जाति के जन्म लेने भर से लोगों को नीची नज़र से देखा जाता है।
उनके साथ अलग-अलग तरीके के व्यवहार किए जाते हैं और इसीलिए संविधान ने छुआछूत को दंडनीय अपराध घोषित किया है, जो कि कौन सा आर्टिकल बताता है? आर्टिकल सत्रह। आर्टिकल सत्रह क्या कहता है हमारे संविधान में? आर्टिकल सत्रह ये कहता है कि अस्पृश्यता का अंत होना चाहिए, यानी कि एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। अब एक बार हम सरसरी निगाहों से आर्टिकल जो है चौदह से लेके अठारह तक का जो है रिवीजन कर लेते हैं। आर्टिकल चौदह में है विधि के समक्ष समानता, विधि के समान संरक्षण। तो देखिए संविधान के भाग तीन में चौदह से अठारह संविधान का अधिकार है, है ना, ये मूल सिद्धांत प्रतिपादित करता है। तो जो है ये जो है विधि के समक्ष समानता रखता है, विधि को यानी कि कानून को ही सर्वोच्च मानता है, है ना। इसका जो है विधि के समान संरक्षण जो है कॉन्सेप्ट मैं आपको बता दूं, ये लिया गया है अमेरिका से, और ये जो विधि के समक्ष समानता है ना, ये लिया गया है ब्रिटेन से। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि किस देश से क्या चीज़ अडॉप्ट की गई है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। तो देखिए विधि के समक्ष समानता की अवधारणा ब्रिटेन से ली गई है, और ये जो है ब्रिटिश जो है विधि शास्त्री थे डाइसी, इन्होंने विधि का शासन यानी कि रूल ऑफ लॉ के समरूप बताया इसे। अब हम बढ़ते हैं आगे, और 18 तो आपको पता ही है कि 18 में जो है उपाधियों का अंत है, ठीक है, इसमें नहीं बताया गया है लेकिन आप ध्यान रखोगे, है ना। क्या है 18 में? उपाधियों का अंत यानी कि एबोलिशन ऑफ टाइटल। थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूं कि उपाधियों के अंत में क्या है। देखिए आर्टिकल 18 जो है वो बताता है कि राज्य को किसी व्यक्ति को, चाहे वो भारतीय नागरिक हो या फिर विदेशी हो, उपाधियां जो है नहीं प्रदान की जा सकती उसे, ठीक है। तो उपाधियां प्रदान करने पे यही जो है प्रतिषेध करता है। दूसरी चीज़, राज्य जो है सेना या विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय कोई उपाधि प्रदान नहीं करेगा। तो ये जो है एक्सेप्शनल केस है कि सेना और विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय कोई भी उपाधि प्रदान नहीं की जाएगी। तीसरी चीज़ कि भारतीय नागरिक जो है किसी विदेशी राज्य से कोई उपाधि ग्रहण नहीं करेगी, ध्यान रखेंगे, भारतीय नागरिक किसी विदेशी राज्य से कोई उपाधि ग्रहण नहीं करेंगे। चौथी चीज़ देखिए, कोई भी व्यक्ति जो भारतीय नागरिक नहीं है लेकिन राज्य के अंदर किसी लाभ के पद पे है तो जो, या फिर किसी ट्रस्ट में काम कर रहा है, तो वो राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बिना कोई उपाधि ग्रहण नहीं कर सकता। ये चीज़ें आप ध्यान रखोगे। अगली बात ये बताऊंगी कि कोई भी व्यक्ति, मान लीजिए जो भी भारत में किसी लाभ के पद पे या फिर विश्वास के पद पे हो, तो वो राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बिना उपहार या फिर उपाधि प्राप्त नहीं कर पाएगा। ये बताता है हमारा आर्टिकल 18। अब आप ये मान लीजिए कि मैम इसमें तो विवाद उत्पन्न हो सकता है, तो हाँ बिल्कुल हुआ था। देखिए आप ये जान लीजिए कि 1977 में, ध्यान रखेंगे, 1977 में जनता पार्टी ने जो है कुछ पुरस्कार स्टार्टिंग किए, जैसे भारत रत्न हो गया, पद्म विभूषण, पद्मश्री, इस पर प्रतिबंध लगा दिया जनता पार्टी ने। फिर क्या कहा इसने? इसने ये कहा कि ये पुरस्कार जो है वो समानता के अधिकार के विरुद्ध है। लेकिन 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 1980 आया और 1980 में इंदिरा गांधी द्वारा है जो है इन पुरस्कारों का पुनः प्रारंभ किया। तो अब ये मामला गया कोर्ट में। कोर्ट ने क्या कहा, देखिए ये भी आप जान लीजिए। कोर्ट ने कहा कि भारत रत्न हो गया, पद्म विभूषण हो गया, पद्मश्री जो है वो उपाधि नहीं है बल्कि पुरस्कार है। क्या बताया कोर्ट ने? कोर्ट ने कहा कि ये जो सभी प्रकार के जैसे कि भारत रत्न हो गया, पद्म विभूषण, पद्मश्री जो है ये उपाधि ना हो के पुरस्कार हैं और इनका प्रयोग जो है अलंकृत व्यक्ति के नाम के आगे या पीछे नहीं किया जा सकता। अब क्या अब आप ये सुनते होंगे कि जैसे इन्हें पुरस्कार मिल गया तो क्या ये अपने नाम के आगे लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते। अब अब हम ऐसे थोड़ी ना बोलेंगे, अब सचिन तेंदुलकर को मान लीजिए भारत रत्न मिला है तो भारत रत्न सचिन तेंदुलकर, क्या हम ऐसे बोलते हैं? नहीं बोलते। तो ये कहाँ से उपाधि हुई? इसीलिए जो है इसे कोर्ट ने नेग्लेक्ट किया। आगे बात करते हैं। देखिए अगला मूल अधिकार आता है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता के अधिकार में जो है आगे पढ़ने से पहले हम कुछ बातें कर लेते हैं कि स्वतंत्रता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है। आर्टिकल 19 से लेके 22 तक। अब हम बात कर लेते हैं 19 से लेके 22 तक क्या क्या अधिकार प्राप्त हैं, है ना। तो 19 में जो है विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। क्या है? विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी कि किसी भी व्यक्ति को अपने विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्राप्त है। 20 में क्या है? 20 में है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, यानी कि अगर किसी आ, किसी व्यक्ति विशेष में अपराध का दोष जो है सिद्ध होता है तो वो अपने संरक्षण के लिए कानूनी प्रोविज़न का यूज़ कर सकता है। तीसरी चीज़ आर्टिकल 21 के बारे में आती है। तो आर्टिकल 21 क्या है? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि जीवन का अधिकार, ठीक है। इसके बाद आया है आर्टिकल 21 का क, जो कि हम सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है शिक्षा का अधिकार, यानी कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा, ठीक। अब आता है आर्टिकल 22। 22 में क्या है कि कुछ दशाओं में गिरफ्तारी यानी कि अरेस्ट और निरोध यानी कि डिटेंशन का संरक्षण। अभी हम इसकी डिटेलिंग करेंगे तो आप ये जान लो। अब ये देखिए, अब जान लेते हैं आर्टिकल 19 में क्या है, विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। 20 में है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संरक्षण। 21 में क्या है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता। और जो है 21 के क में क्या है, शिक्षा का अधिकार यानी कि free and compulsory education for जो है six to fourteen years child. और जो है आर्टिकल 22 में क्या है, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण। अब देखिए देखिए, स्वतंत्रता का मतलब जो है बाधाओं का ना होना है, तो व्यवहारिक जीवन में इसका मतलब होता है तो हमारे मामलों में किसी किस्म का दखल ना होना, ना सरकार का ना व्यक्तियों का। तो हम जो है समाज में रहना चाहते हैं, लेकिन हम स्वतंत्रता भी चाहते हैं, तो हम मन चाहे ढंग से काम करना चाहते हैं और कोई हमें यह आदेश न दे कि इसे ऐसा करो वैसा करो। और इसीलिए भारतीय संविधान ने प्रत्येक नागरिकों को कई तरीके की स्वतंत्रताएँ जो है वो दी हैं। अब देखिए, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको, देखिए विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण ढंग से जमा होने की स्वतंत्रता, संगठन और संघ बनाने की स्वतंत्रता स्वतंत्रता और देश में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता, देश के किसी भी भाग में रहने बसने की स्वतंत्रता, कोई भी काम करने, धंधा चुनने या फिर पेशा करने की स्वतंत्रता। तो याद रखिए एक बात, हर नागरिक को ये स्वतंत्रताएँ प्राप्त हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है अपनी स्वतंत्रता का ऐसा उपयोग नहीं कर सकते जिससे दूसरों की स्वतंत्रता का हनन हो। आपकी स्वतंत्रता जो है वो सार्वजनिक परेशानी या अव्यवस्था पैदा नहीं कर सकती। इसका मतलब ये नहीं है कि हमें स्वतंत्रता प्राप्त है तो हम दूसरों की स्वतंत्रता बाधित करें। आप जो है वह सब करने के लिए आज़ाद हैं जो दूसरों को परेशान न करे। तो स्वतंत्रता का मतलब जो है असीमित मनमानी करने का लाइसेंस नहीं पा लेते हैं। और इसी कारण समाज के व्यापक हितों को देखते हुए सरकार हमारी स्वतंत्रताओं पर कुछ किस्म की पाबंदियाँ लगा सकती है। अब देखिए अभिव्यक्ति की आज़ादी जो कि आर्टिकल 19 में है। देखिए हमारे लोकतंत्र जो है एक बुनियादी विशेषता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी में बोलने, लिखने, कला, विभिन्न रूप जो है स्वयं को व्यक्त करना शामिल है। मीडिया भी इसी का रूप है, है ना। मीडिया को कुछ भी बोलने लिखने की स्वतंत्रता प्राप्त है, तो ये स्वतंत्रता का अधिकार है। तो दूसरों से जो है स्वतंत्र ढंग से विचार विमर्श करना, हम अपने विचार विमर्श करते हैं, क्या हमें हमारे ऊपर कोई पाबंदी है? हम किसी से संवाद करते हैं, हमारे ऊपर कोई पाबंदी है? नहीं है। तो ये यही तो स्वतंत्रता का अधिकार है ना। हम अपने विचारों और व्यक्तित्व का विकास कर सकते हैं। और आपकी राय जो है दूसरों से अलग हो सकती है, सबकी राय एक समान तो होती नहीं है। तो संभव ये है कि कई सौ लोग एक ही तरीके का सोचते हों, तब भी आपको अलग राय रखने और व्यक्त करने की आज़ादी प्राप्त है। आप मजबूर नहीं हो सकते कि आप जो है उन्हीं की तरह सोचिए। आप जो है सरकार के किसी भी नीति से या फिर किसी संगठन की गतिविधियों पर असहमति रख सकते हैं। अपने माँ बाप, दोस्तों, रिश्तेदारों के बीच बात करते हुए आप सरकार की किसी भी नीति या फिर संगठन की गतिविधियों की आलोचना कर सकते हैं। तो देखिए, आप अपने विचारों को पर्चा छापकर या फिर अखबारों पत्रिकाओं में लिख कर भी व्यक्त कर सकते हैं। आप यह काम चित्र बनाकर, कविता या फिर गीत लिखकर भी कर सकते हैं। तो आपके पास ये स्वतंत्रता प्राप्त है जिसका उपयोग जो है किसी व्यक्ति या समुदाय के खिलाफ हिंसा को नहीं भड़का सकता है ना। ऐसा आप चीज़ कर सकते हो। और आप जो है इस स्वतंत्रता का उपयोग करके लोगों को सरकार के खिलाफ बगावत के लिए नहीं उकसा सकते। आप किसी के खिलाफ झूठी बातें कहने या फिर उसकी प्रतिष्ठा गिराने वाली बातों को प्रचारित नहीं कर सकते। ये जो है स्वतंत्रता के इस्तेमाल नहीं कर सकते।
आगे देखिए, नागरिकों को किसी मुद्दे पर जमा होने और बैठक करने, प्रदर्शन करने, जुलूस निकालने का अधिकार है। देखिए, वे यह सब जो है किसी समस्या पर चर्चा करने, विचारों का आदान प्रदान करने, किसी उद्देश्य के लिए जनमत तैयार करने या फिर किसी चुनाव में जो है किसी उम्मीदवार या पार्टी के लिए वोट मांगने के लिए कर सकते हैं। पर ऐसी बैठकें जो है वो शांतिपूर्ण होनी चाहिए। इससे क्या होता है, इससे सार्वजनिक अव्यवस्था और समाज में अशांति नहीं फैलनी चाहिए। और इन बैठकों की गतिविधियों में भाग लेने वालों को अपने पास हथियार नहीं रखने चाहिए। ये स्वतंत्रता के अधिकार का हनन होता है और कानूनी कार्यवाही हो सकती है आपके प्रति, है ना। तो नागरिकों को संगठन बनाने का भी स्वतंत्रता है। जैसे कि जो है मान लीजिए किसी कारखाने के मजदूर जो है अपने हितों की रक्षा के लिए मजदूर संघ बनाता है और मजदूर संघ का एक लीडर होता है जो कि सभी मजदूरों की बात रखता है। तो ये ऐसा आप कर सकते हो। और किसी शहर के कुछ नेता भ्रष्टाचार या प्रदूषण के खिलाफ अभियान चलाने के लिए संगठन बना सकते हैं। देखिए, किसी भी नागरिकों को देश के किसी भी हिस्से में जाने की स्वतंत्रता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। कहीं भी जा सकता है इंसान, कहीं भी स्वचरण अबाध रूप से स्वतंत्रता है उसकी। तो हम भारत के जो है किसी भी हिस्से में रह सकते हैं, बस सकते हैं। जैसे असम का कोई व्यक्ति हैदराबाद में व्यवसाय करना चाहता है तो ये संभव है कि वो अपने जो है इस शहर को देखा भी ना हो, यहाँ उसका कोई संपर्क भी ना हो, फिर भी भारत के नागरिक होने के कारण जो है वो यहाँ रह सकता है। और देखिए, इसी अधिकार के चलते लाखों लोग गाँवों से निकलकर कई शहरों में, आप देखते होंगे कि दिल्ली, मुंबई जैसे शहरों में या फिर आप कहीं भी देख लीजिए कि एक ही राज्य के लोग थोड़ी ना होते हैं, विभिन्न राज्यों के लोग आके बसे रहते हैं। अब अपने इलाहाबाद में ही देख लीजिए, कई कई जगह से बच्चे आके जो है यहाँ पे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ने आते हैं, चाहे चाहे वो असम के एरिया से हो, चाहे साउथ एरिया के लोग, हर जगह के बच्चे आपको दिखेंगे। तो हर जगह जो है अबाध रूप से रहने की निवास का अधिकार भारत में कहीं भी जो है अधिकार प्राप्त है। तो पेशा चुनने के मामले में जो है ऐसी ही स्वतंत्रता है, यानी कि आपको कोई भी आदेश नहीं दे सकता कि आप सिर्फ ये काम करें या फिर दूसरा काम करें। तो महिलाओं से ये नहीं कहा जा सकता कि फला काम उसके लिए नहीं है, पिछड़ी और कमज़ोर जातियों के लोगों नहीं कहा जा सकता, वे अपने परंपरागत पेशे में ही रहे। अब देखिए, हमारा संविधान कहता है कि किसी भी व्यक्ति को उसके जीने के अधिकार और निजी स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता, यानी कि जीने का अधिकार जो है स्वतंत्रता के अधिकार में शामिल है। तो कानून द्वारा जो है स्थापित व्यवस्थाओं को छोड़कर, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जब तक अदालत किसी व्यक्ति को मौत की सज़ा नहीं सुनाती उसे मारा नहीं जा सकता। और ये है आर्टिकल 21, यानी कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, ठीक है।
तो देखिए, पुलिस अधिकारी किसी नागरिक को गिरफ्तार कर सकता है, अगर वे ऐसा करते हैं तब भी उन्हें कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है। देखिए, गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को उसकी गिरफ्तारी और हिरासत में लेने के कारणों की जानकारी देनी होती है। और क्या करना होता है कि गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को सबसे निकट के मजिस्ट्रेट के सामने गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर प्रस्तुत करना होता है। तीसरी बात, ऐसे व्यक्ति को वकील से विचार विमर्श करने और अपने बचाव के लिए वकील रखने का अधिकार है। अब आइए एक बार देखें कि गुआंतानामो बे और कोसोवो को याद करें। इन दोनों ही मामलों में शिकार लोगों को सभी स्वतंत्रताओं में जो है सबसे बुनियादी दो चीज़ यानी कि जीवन रक्षा और निजी स्वतंत्रता से वंचित रखा गया। अब देखिए, हम इसमें देख लेते हैं क्या ये उदाहरण स्वतंत्रता के अधिकार के उल्लंघन है, और अगर हाँ तो प्रत्येक संविधान में कौन सा प्रावधान का उल्लंघन हुआ है। देखिए, पहला कथन देख लेते हैं। भारत सरकार ने सलमान रुश्दी की किताब सैटेनिक वर्सेस को इस आधार पर प्रतिबंधित कर दिया कि इसे पैगंबर मोहम्मद के प्रति अनादर का भाव दिखाया जा रहा है और इससे मुसलमानों की भावनाओं को ठेस पहुँच सकती है। तो ये जो है ये उल्लंघन नहीं है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये जो है इससे जो है भड़काऊ चीज़ें हो रही है ना, मोहम्मद पैगंबर के प्रति अनादर पैदा हो रहा है और इससे जो है मुसलमान की भावनाओं को ठेस पहुंचेगी। तो ये सरकार ने सही किया और ये जो है अधिकार का उल्लंघन नहीं हो रहा है। दूसरी चीज़, हर फिल्म को सार्वजनिक प्रदर्शन से पूर्व भारत सरकार के सेंसर बोर्ड से प्रमाण पत्र लेना होता है, पर जो है वही कहानी अगर किताब या पत्रिका में छपे तो उस पर ऐसी पाबंदी नहीं है। देखिए, आप क्या होता है कि ना, आप तो ये तो जान जान सकते होंगे कि जो फिल्माइज तरीके से चीज़ें दिखाई जाती हैं, इससे लोगों पे जो है गलत इफ़ेक्ट भी पड़ सकता है। तो सेंसर बोर्ड क्या करता है कि जो भी अनापत्ति वाली, क्योंकि छोटे बच्चे भी मूवीज़ देखते हैं, बड़े बच्चे भी और बड़े लोग भी, तो सेंसर बोर्ड जो है ऐसी चीज़ें पास करता है जो कि अपनी फैमिली में बैठ के जो है मूवीज़ को देख सके। इसीलिए मूवीज़ जो है ग्रेड ए ग्रेड बी की बनाई जाती है, है ना। कई मूवीज़ ऐसी होती हैं कि अठारह वर्ष से कम बच्चों को देखना जो है वो अलाउ नहीं होता है। लेकिन किताब की बात आती है तो किताब में जो होती है वो जो है रियलिटी रखी जाती है, है ना, और किताबें तो कोई भी पढ़ सकता है, तो इसलिए इसमें स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन नहीं है। आगे बात करते हैं, सरकार इस बात पर विचार कर रही है कि कुछ खास औद्योगिक क्षेत्र, अर्थव्यवस्था के कुछ क्षेत्रों में काम करने वालों को यूनियन बनाने और हड़ताल पर जाने का अधिकार नहीं होगा। तो ये तो अधिकार का हनन हो रहा है, है ना। यूनियन बनाने और हड़ताल पे जाने का अधिकार है ना, अगर हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है तो हम तो हड़ताल पे जाएंगे, है ना। आगे बात करते हैं, नगर प्रशासन ने माध्यमिक परीक्षाओं के मद्देनज़र शहर में रात 10 बजे के बाद सार्वजनिक लाउड स्पीकर का प्रयोग पर पाबंदी लगा दी है। ये भी हमारे स्वतंत्रता का उल्लंघन नहीं है। कैसे नहीं है? देखिए, लाउड स्पीकर लगाते तो दो चार लोग मिल गए हैं, लेकिन इससे पूरा मोहल्ला जो है उसकी पढ़ाई बाधित होती है। अगर कोई मान लीजिए काम करके आ रहा हो तो उसे नींद लेना ज़रूरी है। तो क्या होता है, एक के स्वतंत्रता की वजह से कई अन्य लोगों की स्वतंत्रताएँ जो है वो बाधित होती है, यानी कि यहाँ पे स्वतंत्रता के अधिकार का हनन नहीं हो रहा है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं आर्टिकल 21 के क के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं उसको, इसको स्पेसिफिक तरीके से बता रही हूँ। देखिए, ये पहले हमारे मूल अधिकार में नहीं था, इसे शामिल किया गया है। एग्जाम में पूछ लिया जाता है, चाहे आईएएस का एग्जाम हो, चाहे पीसीएस का, चाहे कोई भी एग्जाम हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम, तो ये पूछ लिया जाता है कि किस संविधान संशोधन के तहत जो है शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार में शामिल किया गया। तो ये था छियासीवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, ध्यान रखेंगे। तो इस संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 में ये घोषणा की गई कि 6 से 14 वर्ष तक की उम्र के बच्चों को फ्री और कंपलसरी यानी कि निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। यानी कि इसका निर्धारण कौन करेगा? इसका निर्धारण करेगा राज्य। अब इसमें प्रावधान क्या-क्या है, सबसे पहली बात कर लेते हैं। देखिए, इसमें जो है सरकारी स्कूलों में 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों हेतु निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराई जाए। दूसरी बात, दूसरी बात ये होगी कि निजी स्कूल यानी कि जो भी प्राइवेट स्कूल है वो 25% सीटें गरीब और अभावग्रस्त बच्चों के लिए आरक्षित रहेंगी। चौथी चीज़, स्थानांतरण हो गया यानी कि ट्रांसफ़र, जन्म प्रमाण पत्र, अनुपूरक परीक्षा के आधार पर बच्चों को स्कूल में प्रवेश से वंचित नहीं किया जाएगा। स्कूल में पुस्तकालय, खेल के मैदान, सामग्री और पुस्तकें अनिवार्य होनी चाहिए। शारीरिक दंड और निष्कासन पर प्रतिबंध लगाया गया है, है ना। तो देखिए, शिक्षा, एक चीज़ और जान लीजिए कि शिक्षा जो है वो समवर्ती सूची में डाला गया है। क्यों? क्योंकि इसमें संघ के जो है केंद्र का भी हिस्सा होना चाहिए और राज्य के द्वारा भी हिस्सा होना चाहिए। तो संघ का हिस्सा है इसमें पैंसठ प्रतिशत और राज्य का हिस्सा है पैंतीस प्रतिशत। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा अनुच्छेद 21 के बारे में। 21 का का देख लिए, अब 21 के बारे में भी देख लेते हैं। भाई जीवन का अधिकार क्या है, ये हमारे जीवन की बात है तो हमें ये जानना जरूरी है ना कि आर्टिकल 21 है क्या। तो आर्टिकल 21 जो है जीवन का, देखिए जीवन का अधिकार जो है बहुत इंपॉर्टेंट अधिकार है। क्यों अधिकार है? आप देखिए कि आजकल जो है कई कारणों की वजह से लोगों की मृत्यु हो जा रही है, है ना। पुलिस एनकाउंटर में लोग मारे जा रहे हैं। पुलिस एनकाउंटर में लोग मारे जा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पुलिस के पास ये अधिकार प्राप्त हो गया है कि वो जो है किसी को भी कहीं भी मार सकती है। उसे भी जवाब देना होता है, यानी कि जवाबदेही उसकी भी होती है, ठीक है। तो इसलिए जो ये प्रोविज़न बनाया गया है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत, उचित प्रबंधों के साथ मौलिक अधिकार है और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से प्रतिबंधित इसे किया गया है। यानी कि इस अधिकार में निजता का अधिकार शामिल है, है ना, गोपनीयता का अधिकार शामिल है, सारे अधिकार जो है इसमें शामिल है। और अनुच्छेद 21 में आप देखिए, आप ये मान लीजिए कि 21 के तहत जो है जीने का अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का हिस्सा था, तो संविधान पीठ ने सुप्रीम कोर्ट के उन दो पुराने फैसलों को खारिज कर दिया जिनमें निजता के अधिकार जो है मौलिक अधिकार नहीं था। क्या चीज़ किया इसने? राइट टू प्राइवेसी, प्राइवेसी जो है वो मौलिक अधिकार है या नहीं। देखिए मेन मुद्दा क्या था आप ये जान लो, निजता का अधिकार यानी कि प्राइवेसी का अधिकार का मुद्दा केंद्र सरकार की तमाम योजनाओं के लिए आधार जरूरी करने के लिए चुनौती देने वाला था। तो आधार बनवाने के लिए आंखों का स्कैन किया जाता है, साथ ही फिंगरप्रिंट लिए जाते हैं और इसके जरिए लोगों का सर्विलांस किया जाता है। देखिए बात कर लेते हैं थोड़ा सा सूचना के अधिकार के बारे में। सूचना का अधिकार इम्प्लीमेंट हुआ था राइट टू इन्फॉर्मेशन सन 2005 में। कब हुआ था? सन 2005 में। देखिए ये अधिकार क्या है, सरकार या किसी अन्य सार्वजनिक कार्यक्रमों के अधिकांश प्रकार की सूचनाएं जो है प्राप्त करने हेतु 2005 से ही जम्मू कश्मीर राज्य को छोड़कर, अब तो जम्मू कश्मीर भी इंक्लूड हो गया क्योंकि आर्टिकल 370 जो है हटा दिया गया है, तो सूचना का अधिकार जो है अधिनियम लागू किया गया। इसमें प्रावधान क्या है? देखिए प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण को एक या अधिक जनसूचना अधिकारी नियुक्त करने होंगे। और जो है राइट टू इन्फॉर्मेशन, जैसे मान लीजिए कोई भी चीज़ इम्प्लीमेंट हो जाती है, है ना, आ, और जो है आपको उसे जानना है कि ये चीज़ें ऐसी क्यों हुई, तो आप आरटीआई दाखिल कर सकते हैं, है ना। आरटीआई आप अगर आप अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप आरटीआई दाखिल कर सकते हैं। तो ये जो है आपके पास अधिकार प्राप्त है कि आप आरटीआई दाखिल करके, अपील दाखिल करके आप जो है ये पता करने की कोशिश करिए कि ये हमारे साथ क्यों हुआ है ऐसा, है ना। तो आरटीआई आया है, बहुत अच्छी बात है कि हमें ये चीज़ें पता चल जाती है कि ये चीज़ें इम्प्लीमेंट हुई हैं तो क्यों हुई हैं, और हमारे साथ ये अगर भेदभाव हुआ है तो क्यों हुआ है। हर क्षेत्र में जो है आरटीआई डालने का अधिकार प्राप्त है। अब ये भी सुन लीजिए आरटीआई डाला कैसे जाता है। जो भी आवेदन करता होता है यानी कि जो भी एप्लीकेंट होता है वो एक सादे कागज़ में जो है अपनी अपनी चीज़ें लिख कर उपरोक्त अधिकारी के पास जमा करेगा और केंद्र ने इसके लिए दस रुपये शुल्क निर्धारित किया है, जबकि राज्य का अपना अलग अलग शुल्क है। वो बात हम वो जो है अलग अलग राज्य के लिए अलग अलग चीज़ें हैं तो वो हम बात नहीं करेंगे। केंद्र ने इसके लिए दस रुपये शुल्क निर्धारित किया है और इसके साथ ही जवाब के रूप में जो है इसकी फ़ोटो कॉपी दो रुपये के रूप में भुगतान करना होगा। तो ये चीज़ें करने के बाद जो है आपको आरटीआई जो है प्राप्त हो जाएगी कुछ दिन बाद। तो एक प्रोविज़न भी किया गया है इसमें इसमें जो है पैंतीस दिन के अंदर जवाब देना ही देना होता है। तो ये जो है ये जीवन के अधिकार में शामिल है। तो चलिए यहीं समाप्त करती हूँ मैं अपना वीडियो। वीडियो ज़्यादा लंबा ना करते हुए आज हमने दो मूल अधिकारों को देखा, समानता के अधिकार और स्वतंत्रता के अधिकार। देखिए क्या होता है ना कि एक बार में चैप्टर जो है बहुत ज़्यादा लंबा खिंच जाता है और छात्रों का इंटरेस्ट भी कम हो जाता है, इसलिए हम एक एक दो दो मूलाधिकार, क्योंकि मूलाधिकार जो है वो नींव है, है ना, हम इसको समझ गए तो मतलब पूरा चैप्टर समझ गए। तो इसलिए जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you very much.